हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब के ऑफिशियल चैनल पे, जिसका नाम है exam concept. इस चैनल पे हम नवोदय विद्यालय की एक सीरीज चला रहे हैं। इसी सीरीज के क्रम में आप लोगों ने जो बहुत सारे कमेंट किए थे कि सर PGT English जो एनवीएस है पिछले साल का जो पेपर ओल्ड पेपर है वो बताइए, जिससे कि हमें एक आइडिया मिल जाए। तो इस चीज़ को लेके इंग्लिश पीजीटी के पिछले साल का पेपर दो एग्जाम दो हज़ार चौदह में हुआ था, उसका हम लेके आए हैं और उसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा जाए कर कर दी जाएगी। आपको पीडीएफ लेने के लिए बस इतना करना होगा कि whatsapp नंबर पर ज्वाइन इंग्लिश पीजीटी लिख के आपको मैसेज करना पड़ेगा आपको। और whatsapp नंबर मैं दे दे रहा हूँ आपको। whatsapp नंबर हमारा है 7007354360। इस नंबर पे आपको बस इतना करना है, लिखना है ज्वाइन, इसमें इस नंबर पे आपको लिखना है ज्वाइन इंग्लिश पीजीटी। इस बस इतना कर देना, जिससे आपको उस नंबर पे पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। ठीक, तो इस चीज़ को लेके आइए हम शुरू करते हैं, देखते हैं कि 2014 में क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। और नंबर हमारा है whatsapp number 7007354360। इसकी लिंक, इसके बारे में कैसे आपको पीडीएफ भेजना है, कैसे प्राप्त करना, ज्वाइन करना है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगी। इसके बाद अगर इस जितने भी लोग इंग्लिश पीजीटी करेंगे उनका एक ग्रुप ग्रुप में मैं इंग्लिश पीजीटी वाले में जोड़ दूंगा, जिस पर आप भविष्य में जो भी फाइलें होंगी आपको वहीं डायरेक्ट प्रोवाइड कराई दी जाएंगी। तो आप लोग इस ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं ज्वाइन इंग्लिश पीजीटी लिख के इस नंबर पे, whatsapp नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं 7007354360 पे, जिससे कि आसानी हो सके। तो ठीक इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आइए हम शुरू करते हैं, देखते हैं कि जो भी चीज़ें हैं इंग्लिश क्वेश्चन कैसे पुटअप किए जाते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि ये NVS NVS Navodaya Vidyalaya समिति द्वारा जो एग्ज़ाम लिया गया था उसका उसका पेपर है। इस पेपर को हमने अपने हिसाब से टाइप करवाया। इसका पेपर बहुत लिंक खोजने के बाद मिला हमें कई किताबों से, उसके बाद इसको लिया गया और इस पेपर को तैयार कराया गया, क्योंकि इस पेपर को तैयार कराने में बहुत मेहनत लगी। देख लीजिए आप लोग। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल से जुड़ जाएं। यहाँ पे आपको सारे टीचर्स वैकेंसी और भविष्य में हो, होने वाली सारी चीज़ों की जानकारी मिलती रहेगी। और ये एक टीचर डेडिकेटेड चैनल है जहाँ पे आपको अथेंटिक न्यूज़, अथेंटिक चीज़ें मिलेंगी। ठीक, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लग रही है। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। देखिए, नवोदय एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, इंग्लिश पीजीटी में 2014 में जो चीज़ें थी आपको 80 क्वेश्चन सब्जेक्ट से पूछे जाते थे, तो ये टोटल 80 क्वेश्चन है, लेकिन इस बार 100 क्वेश्चन दे दिया गया है। इतना ध्यान रखिएगा क्योंकि ये 80 क्वेश्चन का सेट है जहाँ पे मैं आप लोग के लिए ये चीज़ें लेके आया हूँ। ठीक, अब देखिए अगर हम देखें इन सब चीज़ों को बात करें तो पहला क्वेश्चन है who wrote old poems book of practical cats. ये पूछा गया है कि old poem book practical cat किसकी, किसने लिखी है। इसमें चार ऑप्शन है, T S Eliot, Sylvia Plath, Wallace Stevens and W H Auden. तो इसका ऑप्शन ए सही है, यानी ऑप्शन टी एस इलियट हो जाएगा। ठीक, टी एस इलियट के अलावा भी आप अगर देखेंगे दूसरे नंबर क्वेश्चन में the name of the name of the mathematician and philosopher who won the Nobel Prize for literature. और कौन से मैथमेटिशियन और फिलोसफर थे? ये थे बर्ट्रेंड रसेल। आपके ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक, आप इसको देख लीजिएगा, इसकी Pdf file भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक, बस आप इसको देखते जाइए, मैं अस्सी क्वेश्चन जल्दी जल्दी करा दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर तीन, fictional eras created by Aldous Huxley in the epoch making novel Brave New World. इसका option number C Alfred After Ford. ठीक, अब फोर नंबर में देखिए क्या है, the theatre which its launch in 1904 with his associated J M Synge. ठीक, इसका होगा अब्बे थिएटर, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसके साथ आंसर भी प्रोवाइड करा दी गई है। ठीक, आप लोग देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, new speak in an artificial language design to diminish the range of thought. ये पूछा गया है आर्टिफिशियल लैंग्वेज जो है design to diminish of range of thought in which book can you read about. तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रेव न्यू वर्ल्ड। ठीक, ब्रेव न्यू वर्ल्ड इसका आंसर है, जबकि यहाँ गलत टाइपिंग में ये हो गया, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आंसर नंबर बी। ठीक, इसको आप सही कर लीजिएगा। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर छः देखिए, which of the following novel taken the title from a work by John Bunyan. John Bunyan के कौन सी नॉवेल टाइटल ली गई है? तो इसका correct answer Vanity of Fair, option number B आपका सही हो जाएगा। ठीक, द क्वेश्चन नंबर सेवन पर देखते हैं, the struggle of the radical society radical social reform in the nineteen century from the background of. ठीक, इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा Felix Halt. Question number eight देखते हैं, in memoriam was written the memory of. In memoriam जो पोएम थी किसके मेमोरी में लिखी गई? इसका ऑप्शन थी ए एच हेलम। ठीक, आर्थर हेनरी हेलम के याद में यह लिखी गई थी इन मेमोरियम, डब्ल्यू बीट्स ने लिखी थी इसको। अब देखिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर नाइन पे देखें, Sissy Jupe is the character of, Sissy Jupe character जो है किसका करेक्टर है? है यह सिसी जूप जो character hard time, hard time novel है उसका एक करेक्टर है। ठीक, थॉमस हार्डी की नोवेल है सिसी जूप, उसी का करेक्टर है हार्ड टाइम, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस पे अगर बात करें, the writer who wrote the poem poem in memory of Yeats, वो राइटर कौन है जो मेमोरी ऑफ ईट्स में लिखे हैं? डब्ल्यू एच ऑडेन, यानी option number B. We question number ग्यारह पर देखते हैं, with which of the following political movement was G B Shaw associated. G B Shaw किस पॉलिटिकल मूवमेंट से जुड़े थे? इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फेबियन सोसाइटी। देखिए आप कमेंट में करिए कि आपको ये वीडियो कैसे लग रही है। ये पेपर प्रोवाइड कराया जा रहा है आपको इंग्लिश पीजीटी का। अगर आपको Pdf फ़ाइल में चाहिए तो बस आपको इतना करना है, लिखना है Join PGT English और आपको हमारे whatsapp number seven zero zero seven three five four और थ्री सिक्स जीरो पे मैसेज कर देना है, जिसके बाद आपको इसकी Pdf फ़ाइल वहाँ प्रोवाइड प्रोवाइड करा दी जाएगी। आपको इंग्लिश पीजीटी ग्रुप में वहाँ पे जोड़ दिया जाएगा, जिससे भविष्य में जो भी अपडेट और Pdf फ़ाइल होगी आपको मिल सके। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर तेरह पे बात करें, sea of the poppies is written by, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा Amit Ghosh. Anxiety of influence the term has been coined by, जो एंग्जाइटी ऑफ इन्फ्लुएंस है ये टर्म किसने क्वाइंड किया था? हैरोल्ड ब्लूम। इसको देख लीजिएगा आप, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह बात करें तो which of the following is a formalistic critic, कौन फॉर्मलिस्टिक क्रिटिक इनमें से हैं? इसका हो जाए इम्पशन। ठीक है, हेनरी इब्सन जो रहते हैं फॉर्मलिस्टिक क्रिटिक रहते हैं। सोलह नंबर में देखिए, of the four of the four seminal feminist text which one is written by a man, इसका सही आंसर हो जाएगा an essay an essay and the subjection of women, ये यानी ऑप्शन डी हमारा सही ऑप्शन इसका सही है। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन की बात करें, paradox and tension are the critical term promoted by, देखिए पैराडॉक्स और टेंशन इस जो टर्म है किसके द्वारा प्रमोट किया गया था? Tate and Brook, Allen Tate और ब्रुक के द्वारा इसको किया गया था। अगर क्वेश्चन नंबर अठारह को हम देखें, according to the Coleridge what is the dissolve diffuse and despite in order to create and to unify, अगर इस चीज़ को देखें तो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा सेकेंडरी इमेजिनेशन, क्योंकि कॉलरिज ने प्राइमरी इमेजिनेशन और सेकेंडरी इमेजिनेशन का टर्म दिया था, उसमें से सेकेंडरी इमेजिनेशन में ये चीज़ें डिस्यूज, डिफ्यूज और डिस्पाइट को वर्णन करते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर 90 की अगर बात करें, the long revolution 1960 was written by Raymond William के द्वारा लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, difference is a critical concept introduce by Derrida. Difference और डिफरेंसेस में अंतर डेरिडा ने, जैक्स डेरिडा ने बताया है। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, which device has been use in the line success is counted shortest by those who never succeed. तो इसमें कौन से इसमें फिगर ऑफ स्पीच पूछ रहा है कि फिगर स्पीच क्या है, तो ये लाइन जो है इसमें देख लीजिएगा पैराडॉक्स की है। ठीक, ये पैराडॉक्स की लाइन है। ठीक, अब darkness visual of darkness visible and fearful joy are example of, darkness visible and fearful joy are example of oxymoron. ठीक, क्वेश्चन नंबर 23 में क्या, who of the following is suppose to be exponent of theory of Devyani. ठीक, इसका ऑप्शन बी आनंद वर्धाना। ठीक, अब आइए 24 पे देखते हैं, which of the following is not dramatic monologue, कौन सा ड्रामेटिक मोनोलॉग नहीं है। ठीक, इस, अ, Ulysses Tennyson dramatic monologue, Fra Lippo Lippi Browning की dramatic monologue on his blindness, यह ड्रामेटिक। क्वेश्चन नंबर 25 हमारा फिगर ऑफ स्पीच से द्वारा पूछा गया है, the pen is mightier than sword is an example of. यह तो काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, यह मेटोनमी होगा, इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं, who is, who of the following did coin the word Yahoo. वो याहू वर्ड किसने कॉइन किया, तो ये वर्ड इसका हो जाएगा स्विफ्ट। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, the prime of Miss Jane Brodie was written by, ये किसके द्वारा लिखी गई है the prime of Miss Jane, इसका ये हो जाएगा ऑप्शन बी म्यूरियल स्पार्क के द्वारा यह लिखी गई है। काफ़ी अच्छी रचना है। इस चीज़ को अब आगे देखते हैं question number 28, which of the following was the first novel in English written by an Indian writer. पहली नोवेल कौन रहती है इंग्लिश में जो इंडियन राइटर द्वारा लिखी गई रहे, इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, राजमोहन वाइफ्स, इनकी पहली इंडियन राइटर द्वारा लिखी गई इंग्लिश में नोवेल रहती है। अब क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे, which of the following written by Shri Aurobindo. Shri Aurobindo किसके द्वारा लिखी गई, इसके द्वारा कौन सी जो एक वर्क है जो श्री अरबिंदो ने लिखा है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी आएगा, the future poetry, option number D हमारा सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 पे बात करें तो क्या है देखिए, which of the following is written by Raja Rao. इसमें से कौन सा राजा राव का वर्क है, पहला a meaning of India, two lives, the death of Vishnu, the English teacher. तो इसमें राजा राव ये तो आर के नारायण का हो जाएगा और इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, द मीनिंग ऑफ इंडिया ये है राजा राम मोहन राव का। क्वेश्चन नंबर 31, The 2013 Nobel Prize in Literature awarded a Alice Munro को दिया गया था 2013 में। नोबेल प्राइज से भी क्वेश्चन बन रहे हैं। अब देखिए, which of the following India writer was given Sahitya Akademi Award for English 2013 में किसे दिया गया था साहित्य अकेडमी अवार्ड? तो इसका सही आंसर हो जाएगा टेंसुला एओ को दिया गया था। ठीक, अब आइए 33 देखते हैं। 33 में क्या, the central character of रस रसदी सलमान रश्दी के मिड नाइट चिल्ड्रन के सेंट्रल करेक्टर कौन रहता है? सलीम सिन्हा इसका सेंट्रल करेक्टर है सलमान रश्दी की नॉवेल का। ये देखिए mid summer night dream children में जो है इसमें दिया गया सल, सलीम सिन्हा। ठीक, 34 पे अगर बात करें, the Gunny Sack is written by, the Gunny Sack किसके द्वारा लिखी गई है? इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा एम सी बासा वसंजी। ठीक, अब 35 पे बात करते हैं, which of the following novel written by Margaret Atwood, Margaret Atwood के द्वारा कौन सी नोवेल लिखी गई है? इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, द हैंडमेड्स टेल। ठीक, the Handmaid's Tale Margaret Atwood से लिखी गई है। अब क्वेश्चन नंबर 36 की बात करें, which of the following novel is sequel to Chinua Achebe first novel Things Fall Apart. Things Fall Apart Chinua Achebe जो नोवेल है जिसमें ओकोंको इसका हीरो रहता है और यूकिफिया, उसका सिक्वल कौन सा रहता है? तो इसका नंबर डी हो जाएगा, नो लॉन्गर ऑफ एसे, ये इसका सिक्वल ही बनाया गया है। Julia's People is the novel of, Julia's People novel written by, इसका होगा नदीन गॉर्डिमर। नदीन गॉर्डिमर के द्वारा इनकी एक नोवेल है वो लिखी गई है। अब आइए 38 पर बात करें, who of the following writer is credited with having coined term cyber space. Cyber space का जो टर्म है कौन दिया था, क्वाइंट किया था? इसका हो जाएगा विलियम गिब्सन। विलियम गिब्सन ने साइबर स्पेस टर्म को क्वाइंट किया था। अब देखिए 39 पर देखें, the Playboy of Western World, यह जी एम सिंजे का वर्क है, इसको आप लोग पढ़े भी होंगे ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन पे, इसको देख लीजिएगा। The Time Machine is novel written by, Time Machine जो नोवेल है किसके द्वारा लिखी गई है? एस जी वाल्स के द्वारा टाइम मशीन की नोवेल लिखी गई है। ठीक, इसके अलावा 41 पे बात करें, Roland Barthes is the author of one of the following text. Roland Barthes जो हमारे हैं एक ऑथर, वह इनमें से कौन से वर्क लिखे हैं? इस क्वेश्चन को देखें, the death of tragedy, the death of author, the death of literature, यानी हमारा सही आंसर हो जाएगा B, the death of the author Roland Barthes का फेमस वर्क है। 42 पे अगर देखें, the brothers, the brothers Karamazov is the famous novel, the brothers Karamazov is the famous novel was written by डोटोस्की, डोटोस्की के द्वारा लिखी गई, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, अगर 43 पे बात करें, the Waste Land the famous poem T S Eliot. अच्छा, द वेस्टलैंड आप लोगों ने पढ़ा होगा, फेमस पोएम है द टी एस इलियट की। यह कितने सेक्शन में, into divided into five section, five part में। यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको ऑप्शन डी कर लीजिए। Butler of Death, the Game of Chess, Far Summer, Water Thunder Third, और ये पांच भागों में बांटी गई है इसको। ठीक, अब देखिए आगे 44 में, who who of the following said the Milton belong to the devil's party. किसने कहा कि मिल्टन डेविल पार्टी को? ये विलियम वैक की कोटेशन कई बार एग्जामों में टीजीटी, पीजीटी, एनबीएस कई बार पूछी गई है। ठीक, इसको आप लोग देख लीजिएगा। अब strophe, antistrophe and epode is the three structure of, या स्ट्रोप, एंटी स्ट्रोप या पोइट्री का कंस्ट्रक्शन स्ट्रक्चर होता है, या क्लासिकल ओड का कैरेक्टरिस्टिक्स है। अब 46 से बात करें, the Wall o Urn is written by, Wall और अर्न किसके द्वारा लिखी गई है? इसको आप जानते होंगे, क्लिंथ ब्रूथ की बहुत फेमस रचना है, इसको आप नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर 47 में बात करें, the soul of tragedy according to Aristotle, tragedy का सोल क्या होता है? प्लॉट, प्लॉट इसका सोल होता है। The author, the author of the Hungry Tale, Hungry Tide is, Hungry Tide का ऑथर कौन रहते हैं? इसका अमिताभ घोष इसके ऑथर रहते हैं। 49 पे अगर बात करें, the woman character who is an artist by profession in Virginia Woolf to the Lighthouse, कौन एक वर्जीनिया की जो to the light house novel है उसमें से कौन वुमेन कैरेक्टर आर्टिस्ट रहती है? इसका हो जाएगा लिली ब्रिस्को। ठीक, option B. The poet who discover the poetry inspired mathematics, इसका हो जाएगा Ezra Pound, option C. The Prometheus posthumously publish novel Jane Austen का जो मरने के बाद पब्लिश की गई थी नॉर्थ वेंगर अब, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा 51 का। 52, Carlyle short Richard means, Carlyle shorted Richard means क्या होता है? इसका हो जाएगा option D, the tailor of retailer, इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। यानी 53, the theatre of the the theatre of cruelty associated with, theatre of cruelty किससे एसोसिएटेड थी? इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, एंटनी आर्टेड, एंटोनिन आर्टेड, इसका ये हो जाएगा सही आंसर। ठीक, 53, 54 में using the expression crown from the monarchy is an example of, देखिए फिगर स्पीच है, इसका हो जाएगा मेटोनमी, क्राउन एग्जाम्पल है जिसमें पेन is माइटोडन शॉर्ट से है एंड फिगर स्पीच से। 55 है, the concept of archaic, archaic writing is developed by जैक्स डरेडा, ठीक, इसका हो जाएगा। यह 55 क्वेश्चन का सेट था। अब जितने भी बचे हुए क्वेश्चन हैं, लगभग 25 क्वेश्चन और लगभग बचे हैं, तो 25 हम पार्ट टू में बनाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही है। पार्ट टू में इसको बना देंगे, ठीक। इस वीडियो को लिंक, अगर इस वीडियो की पीडीएफ आपको चाहिए, पीडीएफ लिंक आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा। बस आपको इतना करना है कि हमारे mobile number 7007354360 पे लिखना है ज्वाइन इंग्लिश पीजीटी, बस लिख के मैसेज कर देना। उसके बाद आपके नंबर पर पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक। इस वीडियो को यही लंबा करते हैं, इसका पार्ट टू मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगा, जिससे आप लोग इसके बाकी क्वेश्चन देख।